गाजियाबाद के निवाड़ी इलाके में शुक्रवार शाम जमकर गोलीबारी हुई और इस हादसे में दो लोगों की अभी तक मौत हो गई है, तो वहीं एक शख्स अभी भी गंभीर रूप में घायल है। आपको बता दें, पूरा विवाद दरअसल खेत में पानी की सिंचाई को लेकर शुरू हुआ। दोनों पक्ष के खेत साथ साथ जुड़े हुए थे, लेकिन जैसे ही दूसरा पक्ष घर जाने के लिए, जिसका घर मेरठ में था, निवाड़ी से निकलता है, उसी दौरान त्यागी पक्ष लगातार फायरिंग करना शुरू कर देता है और इस हादसे में दो लोगों की मौत हो गई है। पूरा वो घटनास्थल है। बताया जा रहा है कि जो इस मामले में आरोपी है त्यागी, ये जो आप आम के बाग देख रहे हैं, दरअसल वो इसी त्यागी के बाग है। और ये बताया जा रहा है कि जो दूसरा पक्ष है, जो कि दूसरे समुदाय से ताल्लुक रखता है, वो बगल वाले जो बाग है वहाँ पे एक तरीके से ठेकेदार के तौर पर काम करते हैं। लेकिन जैसे ही जो दूसरे समुदाय का पक्ष है वो अपने घर जाने के लिए वापस निकला, उसी दौरान जो त्यागी पक्ष है फायरिंग करनी शुरू कर दी। और ये वो जगह है जहां पर बाइक से जब फायरिंग की गई तो कुरैशी और उसके पिता और एक छोटा भाई इसी बाइक से गुजर रहे थे, यहीं पर ही फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। एक घायल अवस्था में इधर ही गिर जाता है, तो दूसरा जो है आप बिल्कुल बगल में ये जो नहर देख रहे हैं, इस नहर में जाकर गिर जाता है। हालांकि सुबह जो पिता है उनकी बॉडी आगे मुरादनगर जो नहर है वहां पर जाकर पुलिस ने बरामद कर ली है। हालांकि खेत में सिंचाई को लेकर, पानी को लेकर ये पूरा विवाद जो है वो खड़ा हुआ। हालांकि शुरुआती जांच इस और भी इशारा कर रही है कि शाम के समय भी, यानी कि शुक्रवार शाम को भी दोनों पक्षों के बीच में जो है वो झगड़ा हुआ था, लेकिन उसके बाद जो आसपास के लोग थे उन्होंने उस झगड़े को सुलझा दिया। लेकिन जब वो घर जाने के लिए वापस निकले तब त्यागी पक्ष ने कुरैशी पक्ष के ऊपर ताबड़तोड़ फायरिंग करना जो है वो शुरू कर दिया। हालांकि इसको लेकर जो दूसरा पक्ष है उसमें रोष भी देखने को मिला। जो निवाड़ी पुलिस स्टेशन है उसका लोगों ने घेराव किया। कमिश्नर गाजियाबाद खुद मौके पर पहुंचे, लोगों को समझाया गया। हालांकि दूसरे पक्ष का कहना है कि हत्या करने के बाद त्यागी पक्ष ने जो दूसरे समुदाय के लोग हैं उनको नहर में फेंका है, लेकिन पुलिस का कहना है कि हर पहलू पर इस पूरे मामले की जो जांच है वो की जा रही है। एक शख्स जिसकी मौत हुई है वो भी सड़क के इसी किनारे पड़ा हुआ मिला। दूसरा शख्स जो घायल है जिसका अस्पताल में इलाज चल रहा है वो भी सड़क पर मिला। लेकिन बचने के लिए बताया जा रहा है कि जो कुरैशी के पिता हैं वो नहर में कूद गए थे। हालांकि सुबह उनका भी शव पुलिस ने बरामद कर लिया। इस मामले में त्यागी पक्ष के दो लोगों को पुलिस ने हिरासत में लिया है और हर पहलू पर पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। अफवाहों पर ध्यान ना दे, इसको लेकर पुलिस लगातार लोगों को जागरूक कर रही है, लेकिन लोगों में जो गुस्सा था उनको समझाया गया है और निष्पक्ष जांच करने की बात जो है वो गाजियाबाद पुलिस करती नजर आ रही है। विजय इरफान के साथ जतिन शर्मा, Republic Bharat, दिल्ली।